Hello everyone, welcome to academic career. Academic career में आपका स्वागत है। आज मैं बताने जा रही हूँ आपको Tally ERP 9 का जो आपका कोर्स चल रहा है उसमें हम आज बात करेंगे कि कैसे आप जो जर्नल एंट्रीज करते हो उसका फॉर्मेट क्या होना चाहिए, कैसा डिज़ाइन होना चाहिए, किस फॉर्मेट में हम Tally ERP की एंट्री कर सकते हैं। जर्नल एंट्रीज अगर आप कंप्यूटर में करते हो तो फॉर्मेट अलग होता है और जो आप कॉपी पे मैन्युअली करते हो तो फॉर्मेट अलग होता है। तो वही चीज़ें हम आज सीखेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब बटन प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे आपको वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सके। कोई भी डाउट्स हो तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा, लाइक ज़रूर बटन प्रेस करिएगा जिससे मुझे मोटिवेशन मिल सके, और कमेंट भी ज़रूर करिएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट टाइम वेस्टिंग। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जब जर्नल एंट्रीज यहाँ पे करते हैं Tally ERP 9 में, अगर आप यहाँ पे जर्नल एंट्रीज करते हो तो एक ऑनर होता है। अब ऑनर जो होता है, जो जर्नल एंट्रीज मतलब अपना इन्वेस्टमेंट करता है, ओके, वो अगर कोई भी बिजनेस स्टार्ट किया जाता है तो इन्वेस्ट किया जाता है, तो वो जो ऑनर होता है वो गुड्स परचेस भी करेगा, सेल्स भी करेगा, कुछ एक्सपेंसिव भी पेड करेगा, बहुत सारी चीज़ें वो करेगा। तो उसी के बेस पर हमने कुछ अकाउंट्स को आपके टाइप्स बताए थे आपको अकाउंट्स के टाइप, तो उसको पहले डिस्कशन कर लेते हैं, फिर हम आगे बात करेंगे। ओके, तो ये आपको बता दिया बिजनेस स्टार्ट होता है तो ऑनर ही इन्वेस्ट करता है। सबसे पहले वो कैपिटल अपनी पूंजी लगाता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं types of account. Types of account में पर्सनल अकाउंट्स, रियल अकाउंट और नॉमिनल अकाउंट्स, ये मैं तीनों आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। अब पर्सनल अकाउंट्स कौन से होते हैं? कैपिटल ड्राइंग, पर्सनल नाम हो गया किसी पर्सन का या जो भी कंपनीज वगैरह का नाम हो गया, बैंक अकाउंट्स हो गए, ये पर्सनल अकाउंट में आते हैं। रियल अकाउंट में ऑल एसेट्स आते हैं। नॉमिनल अकाउंट्स में इनकम और अकाउंट्स आते हैं और एक्सपेंसिव अकाउंट्स आते हैं। अब जब पर्सनल अकाउंट्स क्या होता है, debit the receiver and credit the giver, मतलब पाने वाले को डेबिट करो और uh, जो क्रेडिट करो, देने वाले को क्या करेंगे उसमें क्रेडिट करेंगे, ठीक है। वो क्या हो जाता है, पर्सनल अकाउंट आपका आ जाता है। रियल अकाउंट जो वस्तु व्यापार में आई है उसे डेबिट करो और जो वस्तु क्या हुई है, जो वस्तु व्यापार से जाएगी उसे क्रेडिट करो। ओके, तो वो क्या कहलाते हैं, रियल अकाउंट्स कहलाते हैं। नॉमिनल अकाउंट्स, नॉमिनल अकाउंट्स व्यय या हानियाँ, मतलब जो भी वह इनकम्स वगैरह हैं या हानियाँ हैं वो क्या होगी, डेबिट करो तथा व्यय ए, जो लोगों से क्रेडिट करो, जो लोगों से हमने लिया होगा उन्हें क्रेडिट करो, ठीक है। Debit the expensive and losses and credit incomes gains. तो ये सारी चीज़ें मैं आपको क्लियर करा रही हूँ। बाकी एंट्रीज आगे जब होंगी एक एक एंट्रीज को मैं एक्सप्लेन करूँगी विद टाइप्स से। तो फॉर्मेट्स पे ध्यान देते हैं, फॉर्मेट पे फोकस करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ format the journal entry. Copy पे बनाएंगे तो आपको इस तरीके से लाइंस क्रॉस करनी होंगी, यहाँ पे ड्रॉ करनी होंगी। सबसे पहले अकाउंट्स का नेम, डेबिटर्स अकाउंट्स नेम और creditor accounts name. For example एक एंट्री ले लेते हैं, गुड्स परचेस फॉर कैश, ठीक है। तो आपने गुड्स परचेस किया कैश में, तो परचेस क्या चीज़ खरीद रहे हो वो डेबिट होगा, क्या जा रहा है कैश जा रहा है तो वो क्रेडिट होगा। तो वही purchase account is debit and credit आपका क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा।
यहाँ बाय एंड टू भी लिखते हैं। अब डेट, जिस डेट में हम गुड्स परचेस कर रहे हैं यहाँ पे हम डेट टाइप करेंगे। ओके, अकाउंट्स के नेम हम यहाँ पे लिखेंगे, परचेस हो गया और यहाँ पे कैश हो गया, डेबिट एंड क्रेडिट वो डी आर और सी आर कहलाएगा। अब डेबिट एंड क्रेडिट में यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर अमाउंट आएगा। यहाँ पे एक और होता है एल एफ, एल एफ मतलब लेजर्स का इंफॉर्मेशन दी जाती है, कौन सा लेजर नंबर है वो भी हम इसमें ऐड कर सकते हैं एक कॉल लाइन को ड्रॉ करके। वो मैंने इसमें ऐड नहीं किए, आप उसमें ऐड कर सकते हो। ओके, तो ये चीज़ें मैंने आपको बता दी। हाँ, सबसे मेन होता है डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन जरूर डालेंगे। अब मैंने कहा गुड्स परचेस फॉर कैश, तो यहाँ पे आपने एंट्री कर ली, दोनों अमाउंट्स आ गए, टोटल यहाँ पर आ जाएगा आपका। ओके, तो डिस्क्रिप्शन में क्या डालोगे, गुड्स परचेस फॉर कैश जो एंट्रीज है वही आप डिस्क्रिप्शन में डाल दोगे। तो ओके, जिस टाइप की एंट्रीज है, कोई परचेस कर रहे हैं, क्रेडिट पे ले रहे हो, उधारी पे ले रहे हैं, वो हम यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। तो फॉर्मेट आई होप चीज़ें आपको क्लियर हो रही होगी। कॉपी में ही ऐसे ही बनाइएगा अच्छे से जब आप मैन्युअली जर्नल एंट्रीज करेंगे। ओके, अब प्रैक्टिकली मैं टैली ई आर पी में 9 में आपको करके बताऊंगी कि कैसे आप जर्नल एंट्री करते हैं। तो thank you for watching this video, have a nice day. और मेरा डिस्क्रिप्शन में आपको कॉन्टैक्ट अस का फॉर्म है, आप उस पर क्लिक करके लिंक पे मेरी वेबसाइट्स भी दे रखी है, तो उस पर लिंक करके आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो कोई भी डाउट हो। और कोई भी आपको वीडियो आपको अपलोड करानी है, कोई कोर्स अपलोड कराना है तो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you. चलिए।